शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें एड़ कॉंस्टेबल पुश्पा सिंग और कॉंस्टेबल संतोश शर्मा जिनोंनों मिलकर पाप का सर्वनाश किया शहर में अमन और शान्ती कायम किया पर कहते हैं ना जहां अचाई है वहां बुराई भी जहां भगवान है वहां शैकान भी जहां हेरो है वहां विलन और इस कहानी का विलन है ऐसे चो बुलबुल पांडे बNeverस्टाना गॉम्पडेशन की लिए खटिया बन की ह फार कर ड़ाने अपने ठाने में आएसारे किस महला ःताने में भीजवा देने की घटिया चाल चली पिर भे महला घाने वालों ने हार नहीं मानी यह लड़े और जीते आखिरकार बह्वलाथाना गॉब इस थाना के ट वे बोलाब वे एक कहानी और आ और अर सुना एक मंत कहानी ? पैग पैग इक एक वच्अ पैग आ ये बद नम सुना रेशपश्ट राइटर ये अपना ऑप्रोग्र बना ये लिए आसे आपकर निंदे भी बना करता हूं बिल्लु बोलु क्या है कि आपकी नही काने बहुत अच्छी है कर्साम से बहुत अच्छी है लेकि सच्छी नहीं एक बास समझ में यह नहीं आ रही है कि अभी तक एक कॉंपूटिशन हुआ नहीं इन थाने वालों ने प्रफी जीती केसे लाइट वाल इन थे भाई देखे बिल्लु भाई काने में जोलत हुए एक करिशमा मैटम आँ स्फीन मैटम को तु जगड़ा होग्या इस मरॉखर्ण हो सेनामटम को सुंपंड कर लिया राइट एक गदा मरॉखर्ण ऑड़ा बोला करिशमा सिंह हम आपको सुस्पंड करते हैं कहानी में गरबड़े रहे हैं जहीं नहीं पिक और अम नहीं है इदा पहला इस खत्म तो कर लो यार एक और सब निकाला ना तो इस गिलास में दुबो दुबो के मारूंगा अरे यह कहानी इंटर्वल तक ही है यह जो कॉंपिडिशन है यह अपना मैला पुलीस था नहीं जित देगा कैसे कैसे बोलो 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 कैसे क्या बता काली खुपडी में बोल दिया बहुत ज्याद हो कि अब बस करो प्लीज बस करो एक और बात याद आ गए यह हम यह दारू का काम कर रहे नहां बेक वह किसी को बताने हो नहीं तो मेरा बिल्ली नुआज गया यह यह बताएगा यह बताएगा ने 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 बताँगा बटल गसम आप राद बहत वोगी, राद बहत वोगी, इत्छला, बहत शिर्गे. ना तुमकोर शोड़ देत्टाम। राश्चेत्रक। शोड़े, बहुत मज़ा, कसामस्य। इत्रे मज़ा में लाइपने अलगे! इस बाल दर्वाद बन्दे रिगे? मिल्लू भाई, बाहरे, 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 वहारे! आप हे हैं? हाँ, हम ही हैं! मैं किसे मानूम? मानली है…मानली है, आप ही है! आप ही है! माडम अठाव आपको ही याद कर रहा था वो मेरी कहानी रिसिस तक पहुंची है तो आप उसको एंड तक पहुंचा दिदिए मेरी मदद कीजिए बिल्लू सुनो सुनो मदद हमको चाहिए तुहारा समझ जो आपको मदद चाहिए और हम नहीं करेंगे ऐसे हो ही नहीं सकता हम तुह आपको मदद करेंगे क्यों नहीं करेंगे लेकिन आप इसे राइट लेफ मत हूँ मैं फोकस नहीं कर पार रहा हूं आप सीधे खड़े रूना एक सेकिन अब भी तुम्हारा फोकस होगा रूको तुह तूह तूह नहीं है तुम सुनो हमारा बात अब जो हम तुमसे तुम को क्या करना है अब जो भी रिपोर्ट, जो भी एफाइर, जो भी कम्प्लेन आएगा ना थाने में, तुम सीधा हमको रिपोर्ट करोगे, मतलब बादी का नाम, एड्रेस, उसका फोन, नंबर, सब कुछ तुरंथ हमको फोन करके तुम बताओंगे, समझ गए? पर्क्यू? एए, हमसे सवाल मत करो तुम पर्क्यू, समझ गए जैसा कह रहे है, मैसा करो नहीं तो? नहीं तो नहीं तो ये, सेल्फी? एई, वीडियो है, नहीं हूँ, देखो, थाने में बैठकर हम ये दारू काम कर रहे हैं, किसी को बतानी होना च्छी, समझे किसी को बतानी बतानी नहीं तो मेरा बिली शुवाला चलैगा ये बताएगा जिया थाजो नहीं है तर्थ कहदो, ये सबना हे, दिलट कर जो, आज खुली आग फुदीर होनाग फुदीगा तो भी तुम थाने से आउट हो जाओगे, अब तुम्हारे उपर है कि तुम्हें किसका वफादारी में शहीद होना है, ये मैडम सर इनका साथ देना है, हाँ, जो दिन बर जजबातों का खोकली पीपरी बजाती रहती लेकिन थाने के लिए कुछ नहीं करती है, या फिर हमार जो सिर्फ इस महिला पोलिस्थाना के लिए बल्कि शहर के सारे महिला पोलिस्थाना के मान सम्मान के लिए लड़ रही है, हम अपने महिला पोलिस्थाना को नंबर वान पे देखना चाते हैं, समझ रहो तो, अब बताओ तुम्हें किसका साथ देना है, अब जल्दी बताओ हमापस टाइम नहीं है, हमें पूरा रात या नहीं बिताना तुम्हार साथ, जल्दी बताओ हायाना, जल्दी बोलो हाँ, हाँ, हाँ? हाँ, कोई आपसनी नहीं है बहुत बढ़िया बिल्लू चंपत, अब ड्यूटी पर लग जाओ, हमको सारा खापड़ दोगे तुम, समझ गए? हाँ, हाँ, समझ गए दो घंट में चड़ाई थी, जादोगर्नी ने दो मिनिट में उतार दी, अब फिर से चड़ाने पड़ेगी, किदर है? यहीं फाइल चाहिए थी, ना? जैन, मैडम सेर्ड, जैन, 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 पुष्पाजी, जैसी करिष्मसिंग आजाए, उन्हें हमारी कीबिन में भीज़ दीजिएका. आप ही ने उन्हें सस्पेंड किया था ना मानम से? बहुत याद रही है ना उनकी? हम सब की भी यही हालत हैं. बहुत याद आ रही है करिष्मा जी की. यही तो मुश्किल होती है रिष्टों की. इतने पास है दूर जाकर ही पता चलता है. ऐसी कोई बत नहीं पुष्पाजी. वो बस ऐसी हमारे जबान से निकल गया था. उमीद करते हैं कि अब आप थाने में कंप्लेइन जाने देंगे और उनकी प्रॉपर एफायर भी लिखेंगे. प्रॉपर एफायर भी लिखेंगे. केट बैक टुवक. मेरा कोट फट जाएगा, मैं कहीं नहीं जा रहा हूँ. आय हाय, दीदा दिलेरी तो देखो इसकी, अपने किये का कोई भी पस्तावा निये से. मैडम, अब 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 से छोड़िया का नहीं, जेल में डाल दीजे इसको. इसके तो रोहू मच्ची की तरह, चुकड़े चुकड़े कर देने चाहिए हाँ. एक मिनिदा प्लीज आप प्लीज शान्त हो जाएए. क्या किया हिनोने? अरे, इसने लड़की छेड़ी है लड़की हाँ. मुझे लगा कि ये फिष्मांग रहोगा. ये गलती से फिष्की जीगा किस बोल गया है? फिर मैंने कहान लगा कि ध्यान ते सुना. ये तो कमीना, किसी ही मांग रहा था? मैडम आप इसको छोड़िये का नहीं. पंजीजे से अंदर. पंजीजे से अंदर. क्या मतला मैं तुमारा? क्या मैं सुन्दर नहीं रिखती? बाभवी आप सुन्दर नहीं, बहुत ज्यादा सुन्दर है. इनका उकात नहीं आपसे चुम्मा मांगने का. मैडम, मैं तो किस मांग रहा था? और देखिए, मैं औरतों का बहुत सम्मान करता हूँ. और उसी मान सम्मान से, मैंने इनसे इस रुमाल पे किस मांगी? पुछ लिजे इनसे. पर मांगी तो मांगी मैडम, छेडा ना? बंद कर दीजी आप इसको. छोड़िये गा नहीं इस केकड़ी के अलाद को. हाँ, प्लीज चिलाना बंद करिये. आप तो भाइसाब अच्छे से शरीफ घर के पड़े लेके आदमी लगते हैं. आपने इनसे किस मांगी ही क्यों? देखे, मुझे इस रुमाल पे एक महिला के चुम्बन का निशान चाहिए. वो तो किसी भी महिला का होगत चलेगा. मगर एक बात बताईए, आपको क्यों चाहिए किसी भी महिला का रुमाल पे किस? ताकि मैं खुद को कानून की नजरों में धोके बाज चरित्रहीन और भ्रष्ट पती साबित कर सकूँ. है? और मेरा किसी और वरत से भी संबंध है, ये भी साबित हो सके. तभी तो मेरी बीवी मुझे तलाग देगी मैडम. क्या? एक मिनिट, एक मिनिट. क्या बक्वस किये जा रहे हो? देखे, आप चाहें जो काईए. लेकिन इस रुमाल पे किस तेती जिए? हम? मा! बाद! देखी जो! हम देखे, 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 आप लोग इतनी सारी माइलाए हैं, एक किस कर देंगी तो बहुत महरबानी हो जाएगी. आप ही कर दीजा. महासेनद थोड़ा दूरी रहना है, पहलमान? और अपनी इमोसन को थोड़ा काबू मेरख रखो रदो बतार हैं, भुत ख़ड़ाब आदमी हैं हम. मैं, मैं, मैं करूँ! एक मिनिट, आप आप शांती से बताये आपकी प्रॉब्लम क्या है? शेकर, अगर आप अपनी मैरेड लाइफ से खुश नहीं हैं, और अगर डिस्टर्ब्ड हैं, तो इसका सेलूशन डिवोर्ष तो नहीं है. आप अपनी बीवी से बैठकर बात करिये, डिस्कास करिये, आम शौर सब कुछ ठीक हो जाएगा. नहीं, ऐसा कुछ खास बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, मैडम. तो इसा खास छोटा प्रॉब्लम क्या है? नहीं, हमारी मैरेड लाइफ तो बहुत अच्छी चल रही है. बाइदवे, हम लोग एक दूसरे के साथ एक्स्ट्रीमली खुश है. अमा तो प्रॉब्लम क्या है? सब कुछ अगर इतना सही से चल रहा है अपनी पतने के साथ, तो फिर तलाक क्यों चाहिए? यहां अमारे लल्ला जो है. रिलक्स. देखे, मैं अपनी पतनी पल्लवी से इसलिए डिवोस लेना चाहता हूं ताकि उसको मुझसे आजादी मिल जाए. मुक्त हो जाए इस वेवाइक जीवन के बंधन से. और फिर से भई हस्ती खेलती, चुल-बुल-चंचल पल्लवी बंजाये जो वो शादी से पहले हुआ करती थी. मैं उसको वैसा ही देखना चाहता हूं जैसा मैं उससे शादी से पहले मिला था. शेखर, यह तो बहुत अच्छी बात है कि तुम अपनी बीवी के बारे में इतना सोचते भी हो. लेकिन हम अब भी यह समझ नहीं पा रहे हैं कि तुम उन्हें छोडना क्यों चाहते हो? तो अगर आप अपनी बीवी को आजादी देना चाहते हैं तो फिर अपने प्यार की आजादी का आस्मान बढ़ाईए. अपने प्यार के साथ साथ अपना साथ दीजी अपनी बीवी को. उन्हें हसास दिलाएए कि वो कितनी खास हैं, आप उनकी कितनी परवा करते हैं, बहुत चोटी मोटी चीज़े, चोटे मोटे एफर्स की जरूरत है. आप घर के काम में उनका हाथ बटाईए ताकि उन्हें म बहुत आसाने बनाना मैं आपको सिखाऊंगी. संतु जी, हमको भी कभी खिलाई है सत्तु का पराठा? नहीं, होता है, होता है, हैसा ही होता है. जब भी मर्द ओरतों की मदद करने अपनी रसोई घर में घुसते हैं, सब काम तमाम कर देते हैं, हाँ. लला की पपपा भी ऐस आपकी बीवी बहुत फ्री हो जाएगी. उनका सारा टाइम आपके लिए होगा. अरे वो भी ट्राइ किया मैडम, सब कुछ कर के देख लिया. नहीं, सच बताओ, तो उसकी एक ही दिक्कत है कि उसे नोकर, चाकर, मेड़, वेट सबसे बहुत प्रोब्लम है. इतने नोकर सब को निकाल दिया. यह कहके कि तुम्हें काम नहीं आता. जब तक घर का एक छोटा बड़ा काम खुद नहीं कर लेती ना, उसे तसली नहीं मिलती मेडम. का बात कर रहे हैं भाया, इसा थोड़ी होता है. कोई भी अगर अच्छा काम करेगा, तो कोई मालिक उसको कहें निक अब तो हम भी जाने में इंट्रेस्टे नहीं कि आपकी बीवी को आखिर प्रॉब्लम क्या है? ट्राइ करके देखते हैं. एक काम करते हैं, हम आपके घर लोग बिजवाते हैं काम करने के लिए. पुष्पा जी. जी मैडम से. आप बनेंगी काम वाली बाई. अब हमारी आप बनेंगे ड्राइवर. एक दिन के लिए ये तीन हो आएंगे आपके घर काम करने के लिए. फिर देखते हैं कि क्या समझ में आता है. हो जाएगा ना? जी मैडम से. पल्लू? पल्लू? क्या है शेखर? मैं यहां हूँ. क्या हुआ? क्यू अवाज लगा रहे हूँ? पता है ना सुबह सुबह मुझे कितना काम होता है घर बे. बोलो. क्या हुआ? पल्लू, मैं तुमारे लिए एक सप्राइज लाया हूँ. क्या सप्राइजे शिकर जल्दी बोलो, मुझे बहुत काम है राम राम मलकेन, हम्रा नाम जो है ना वो चमेली है और हम जो है ना आपकी नहीं नौकरानी है असलाम आले कुम मिम साब, हम तुम्हारा नाया ड्राइवर हो ना आमी पिंकी, तुम्हार नानी ओभाइगाड उड़ी बाबा, है देया, का हुआ रिलाक्स, रिलाक्स, इनकी एक्चुली यह आदत है, थोड़ा सा लाउड रियाक्ट करती है आप लोग घबराये मत, क्या हुआ पल्लू? शेकु, तुम जानते हो ना, इन सब को लाने की क्या ज़रूरत थी, घर का सारा काम तुम्हें कर लेती हो ना हाँ, हाँ, मैं जानता हूँ, लेकिन पल्लू, अभी मैं चाहता हूँ कि तुम्हें थोड़ा आराम मिले, अब थोड़ा टाइम तो अपने लिए भी निकालो ना पल्लू, लेकिन, लेकिन, वेकिन कुछ नहीं, आज से घर के सारे काम ये लोग समालेंगे, और तुम सिर्फ करोगी, जो तुम्हें पसंद है, ओ माइ गॉड, अपकी हो लो, शेखू, इतने साल से तुम्हे ये भी नहीं पता चला के मेरी पसंद और ना पसंद क्या है, तुम्हें पता है ना मुझे घर का काम करना पसंद है, समका ख्याल दखना पसंद है, फिर भी तु, अरे पर है रहे है ना हम, बड़ाबड बोली माजी, मरहबा, मरहबा, माता जी ये पोट्टी का आवाज कितना मधुर होना, मैं प्राब आप सिंगी काई कुनी ट्राइ करती, मेरी खातिर पल्लू, फ्लीज, ओ मैं गॉड, अपका हुआ, मेरी दाव, ये हमेशा ऐसे ही करती है, मतलू, हाई-पःच्पव, कहा ह calculating, ये देखो कितना कजणा यहांपर, इस दिखास हैं Εंडरा है तुमे, रहे हमें तू, आर्यो, हम कर लेंगे, पुलिफ कख्यां, क्या कॉन्ड कोल किया? ऐसे कोन लीज बानता है, हाँ, यह दिखो, मैं तुम्हें दिखाती हूँ परफेक्ट देखा, चलो बेटा देर हो रही है यह औरत का बहुत समोसा है समस्या है कि मैटा मैटा बोल्ड़ मैटा मैटा बोल्ड़ सामने देख कर चलाओ ना अब ही ठोक देते अलामिया पास चाड़ने का बहुँच आउका चाड़ा इसको आगे से राइट पर ने ने लेफ्ट-लेफ्ट रुको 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 कुम से नहीं होगा मैं ही चला लेजियो या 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 इस परफेक्ट हैसे चलाता है गारे या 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 का हुआ यह क्या पर नहीं हा यह तो हम चाय का स्वाद देख रही वा यह क्या है यह तो चाय है हरे कितनी उबाल दी है यह देखे अब यह का है इसे टी कलर चार्ट कहते है देखे इस शेड की होती है चाय ब्राउनिश बाइट यह हाँ इस शेड की चाय पसंद है मुझे और आपने तो पूरी चाय जला दी आप रहने दीजे मैं खुद बना लोगी तो कैसी रही बहुत बुरी माडम सर इनकी महतार्मा बहुत इज़त सबेज़ती करती है अगर वाइफ को इतना सारा काम खुद करता है माडम सर तो मैं तो बहुत ही बुरी वाइफ साबद होगी नहीं, Santu जी, नहीं आपसे जिसका सादी होगा ना, Santu जी हूँ सारा काम खुद से करेगा सवभागी होगा, खुद सी खुद सी मारेगा ओँ जाडू जाले साफ करेगा बर्तन पुषपा जी, आप इतनी चुप-चुप क्यू है? क्या बताया आपको मैडम सर? हमारे तो भागी फूट गए है एक तरफ है इनकी पत्नी, जो हर तरह से सर्वगून संपन एकदम सूपर वूमन की तरह और एक तरफ है हमारी बहुरानी, करिष्मा जी बर्तन धोते समय तो उनको देखना जाहिए ऐसा लगता है जैसे अपरावी को दोरी और आटा गूनते समय तो मतलब ऐसा लगता ही जैसे आटे सी कौन सा सच उगलवाना चाहती है वो काश, काश हमारी बहुरानी भी इनकी पतनी की तरह होती एकडम सुपर वूमन शुक्रमना ये पुष्पाजी की करिष्मासें गैसी नहीं है क्योंकि जिस प्रॉब्लम से इनकी वाइफ गुजर रही है उस प्रॉब्लम से किसी भी औरत की नहीं गुजरना चाहिए मैडम मैं को समझा नहीं क्या मतला इसे कहते हैं सुपर वूमन सिंड्रोम इस सिंड्रोम में एक औरत घर की सारी जिम्हदारियां खुद उठाना चाहती है चाहती है कि सारा काम परफेक्शन से हो उसके तरीके से हो लेकिन अकेले करना चाहती है कर दो लेकिन ऐसा क्यों मैडम इसका बहतर एक्स्प्लेनेशन हमारे विमन साइकोलोजी स्पेशलिस्ट चीता चतुरवेदी देंगे देखे भाई सब का है इसका मूल कारण जो है न वह हमारे देश के अलग अलग छेत्रों में महिलाओं की परवरीष और उनके व्यक्तित वका गलत संदचना गौर कीज़ेगा संतु जी मतलब सब लोग गौर कीज़ेगा क्या कि हमारे देश में सा लोग सोचते हैंना कि अगर बेटी है बीवी है औरत है तो उसको परफेक्ट होना चाहिए सब को परफेक्ट बीवी चाहिए परफेक्ट बेटी चाहिए परफेक्ट पत्नी चाहिए परफेक्ट नना परफेक्ट तुम बिलकुल ठीक कह रहे हूँ, शेखर, और उरतों को पैदा होते से ही ना एक एक्जाम में डाल दिया जाता है और उस पर प्रेशर बनाया जाता है कि आपको पूरे नंबर लेकर आने, इसी प्रेशर की वज़े से एक साधार और मासूम सी बच्ची बड़े होते होते पर इसी बिवी पलवी की तरह, अफसोस कि आपकी बिवी भी इसी बिमारी का शिकार है, इसमें उनकी कोई गलती नहीं है, बस उन्हें परवरिश है ऐसी मिली है, तो क्या मुझे उसकी परवरिश फिर से करनी पड़ेगी? नहीं, नहीं, हमारा वो मतलब नहीं था, आप आ गए हैं नहीं, हम कुछ करते हैं, पर मैडम सर, इनकी प्रॉब्लम हम लिखेंगे क्या, क्योंकि इनकी जो प्रॉब्लम है, वो लेगिली किसी भी आग्यूमेंट, डिस्प्यूट या क्राइम के क्या टेगरी में नहीं आती हैं, वासन, तुझी क्या काटे का सवाल की हैं आप, मिसिंग, मिसिंग रिपोर्ट की कैटिगरी में डालेंगे हम इनका केस, जहां एक औरत अपनी जिंदेगी के जिम्मेदारियां उढ़ाते उठाते इनमें इतना जादा खो गई है, कि अब हमें उसे ढूनना पड़ेगा मिसिंग रिपोर्ट करिश्म में डाम को बत्ताना पड़ेगा अब अपराग्यों को सजा सुनाई जाएगी बिना वर्थी के यह बिल्ला कहां रह गया रहा गया आम बिल्लुद स्पाइड तुम्हाई मैया के सासु मैया मैडम मैडम समल के समुद्गी इस आख्षे ना पूरा देखने रहा है वो दरजी ना जल्दी-जल्दी में एक आख ना आधी काटड़ी इसली फैंसी ड्रेस कॉंपटिशन चला है यहां पर फैंसी ड्रेस कॉंपटिशन तो मैं ही जी तुगा मैं नहीं छोटा बॉंड आया हो तो कुछ ना कुछ बॉंड गई जाओंगा मैडम क्या करियां क्या करें? चा भी गुमाना बन कीजिए पाहे पूरा लखना आपके स्टाइल को जानता है पहिचानता है तुरंध पहिचान लेगा वो बन कीजिए तो मैं टोपा होका यह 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 तोपा होका तुमारी मया कि सासु मया चुरं होका दरोगाची तो बहुत देखे, पर तुमसा नहीं देखा, यह सब डायलोग नहीं चलेंगे, जिको, आपने जिस हिसाब से गेट अप लिया है ना, उस हिसाब से डायलोग लीजिए ना, जैसे? जैसे कि आपने पगड़ी पेनी हैं तो, लटा एके, चटनी हो के, तेरी सयाती मोडु माई भईया, आपकड़ तम बहुत देखे, बर तुमसा नहीं देखा, यह से गई डायलोग निक्तम अलद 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 डायलोग आप लीजिए, जा भी घुमाना बल किजी, जी, अगया, अगया? अगया, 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 अगया! । झाल झाल